दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ जो parapet wall रहती है उसका डिज़ाइन भी आपको दिखाऊंगा। दो तीन किस्म के डिज़ाइन रहेंगे जो आप सिंपल और सस्ते डिज़ाइन रहते हैं वो आप अपने घर पे बना सकते हो। और आज इस वीडियो में बात करूंगा कैसे उसका लेबर रेट चल रहा है कि अगर आपको parapet wall बनानी है हज़ार स्क्वायर फीट का, दो हज़ार स्क्वायर फीट का, अगर उस पर तीन फीट की हाइट हमें रखनी होती है उस पर कितना खर्चा आएगा, लेबर रेट क्या पड़ेगा और बनाते समय क्या ध्यान देना है, सब चीज़ें मतलब parapet wall के रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं इस वीडियो में आपको पता चलने वाली है। देखो, अगर आइडिया रहेगा तो पैसा भी बचता है और अच्छे से काम होता है, क्योंकि दोबारा तो कंस्ट्रक्शन का काम बार बार तो आपको करवाना नहीं होता है, तो एक बार करवाना है, अच्छे से करवाना है। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। देखो, रेट से ही शुरू करता हूँ। आगे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ आगे होने वाली है कि आपको क्या क्या ध्यान देना है, लगवानी कैसे है, डिज़ाइन क्या रहेंगे। तो एक हम पकड़ लेते हैं 20 फुट हमारी ऐसी है छत, ठीक है, और 50 फुट ऐसा है हमारा छत, ठीक है। तो इसमें हमें रेलिंग करनी, वो करनी है, parapet wall बनानी है और बीच में हमने डिज़ाइन दे देना है कोई भी। 20 20, ये 20 फुट, ये 20 फुट, ये 50 फुट, ये 50 फुट, इन सबको क्या करना है आपको पहले प्लस कर लेना। जब आपने प्लस कर लिया तो आया 140 फुट, 140 रनिंग फुट, और हाइट हमने रखी है तीन फुट, और आपको तीन फुट ही रखने की ज़्यादा कोई ज़रूरत नहीं है, ढाई से तीन फुट रख सकते हो। तो हमें स्क्वायर मीटर निकालना होता है क्योंकि रेट होता है इसका स्क्वायर मीटर में आता है, लेबर रेट में अभी बता रहा हूँ। तो 140 इंटू तीन करेंगे 420, कितना हो गया 420, और रेट चल रहा है चौदह रुपये पंद्रह रुपये पर स्क्वायर फीट लगाने का रेलिंग। तो आ गया हमारा दोनों चार चार सौ बीस को मल्टीप्लाई किया सोलह, छः हज़ार सात सौ बीस रुपये हमारा लेबर रेट लग जाएगा उस रेलिंग को लगाने में। अब इसका ब्रिक का क्या होता है, ब्रिक आपकी है और जो बीच में ये पाइप्स यूज़ होती हैं इनका क्या है, ये केजी के हिसाब से आती है। जो बीच में डिज़ाइन आपने देखा स्टार्टिंग में भी, ये आपका केजी के हिसाब से आएगा। ये वाला ये आप लाओगे, इस समय रेट चल रहा है नब्बे से सौ रुपया केजी, मतलब जैसा भी आपको डिज़ाइन बनाना हो आप गूगल में देख सकते हो कहीं भी, तो सौ से नब्बे रुपये पर केजी वो आप लाओगे, यहाँ फिक्स करके वो दे देगा। और जब इसको फिक्स करवाना है, मैं आगे बताऊंगा कैसे फिक्स करवाना है, तो वो सब चार्ज इसमें इंक्लूड है। सोलह रुपये में आपको ब्रिक वर्क के जो पिलर भी बनाता है, फिक्स भी करता है और रेड ऑक्साइड मार के दे देगा। तो ये रेट इस हिसाब से चल रहा है। अभी हम देखते हैं लगाना कैसे है, क्योंकि अगर सही से नहीं लगाओगे हिलती रहेगी और दिक्कत आती है।
तो सबसे पहली चीज़ है इंडियन स्टैंडर्ड बिल्डिंग कोड क्या कहता है, जो आपको मिनिमम और मैक्सिमम हाइट रखनी होती है। अगर हम बात करें तीन से साढ़े तीन फीट आप उसको रखो, फीट में नहीं समझ आ रहा है, 900 से एक मीटर तक आप रख सकते हो, 900 mm से एक मीटर तक, तो वो सही रहता है। उसमें से ना आदमी कोई गिरेगा नीचे और बिल्कुल सेफ भी रहेगी। मेन चीज़ है ज़्यादा प्रोवाइड करने का कोई फ़ायदा नहीं है। अगर आप कहो कि 1200 mm दे देंगे या 1300 तो फ़ायदा कोई नहीं है। उससे क्या होगा, लोड ही बढ़ेगा, मतलब जो हमारा पैरापिट और जो छज्जा निकला होता है, हमारी स्लैब से दो फीट या ढाई फीट हम बाहर निकाली होती है स्लैब, ठीक है, उस पर हमारी parapet wall आती है। तो उस पर जितना लोड डालेंगे उतना क्रीप, उतना Cracks आने के चांसेस बढ़ते हैं। तो आप मेरे ख्याल में अगर तीन फीट या साढ़े तीन फीट रखते हो तो बहुत हो जाती है, उससे ज़्यादा रखने की ज़रूरत नहीं है। मिनिमम और मैक्सिमम हाइट हमें पता चल गई। फिर थिकनेस की बात करते हैं तो उसकी मोटाई कितनी रखनी है, तो मोटाई हम नौ इंच रखोगे तो सही है, क्योंकि उसमें नौ इंच से क्या होगा, थोड़ा उसमें स्ट्रेंथ बनी रहेगी और उसका लोड तो पड़ेगा, लेकिन इतना कोई दिक्कत नहीं है। नौ फीट रख, नौ नौ इंच रख सकते हो, लेकिन उससे थोड़ा खर्चा बढ़ता है। तो लोग क्या करते हैं, चार इंच की रखते हैं। चार इंच की रखते हो, चार इंच की रखने में कोई दिक्कत नहीं, अच्छी भी दिखती है, लेकिन उसमें एक दिक्कत आएगी कि वो थोड़ा वाइब्रेट करेगी, मतलब जब भी उससे थोड़ा कोई लगेगा या उस पर खड़ा होगा या हवा चलेगी तो वो थोड़ी हिलेगी। तो उसको काउंटर करने के लिए, उसको सही करने के लिए हम क्या करते हैं, पिलर्स प्रोवाइड करते हैं। तो जो आपको पिलर देने हैं, नौ से दस फीट पे आपको पिलर देते जाने हैं। उससे क्या होगा, आपकी चार इंच की दीवार भी रहेगी, ना हिलेगी, सेफ रहेगी, ना कोई उस पर अगर लोड धक्का देगा तो गिरने के चांसेस भी कम हो जाएगी। तो पिलर आप दे सकते हो, नौ बाई बारह का पिलर दे सो, नौ इंच बाई बारह का पिलर दे दो हर नौ से दस फीट पे। क्लियर, यहाँ तक क्लियर हो गया। फिर बात आती है उसमें हमें जो मोटार यूज़ करनी है, उसमें जो प्लस्तर प्लस्तर के लिए हम करते हैं। देखो काफ़ी टाइप की parapet wall देखने को मिलती है, आपने देखा होगा कईयों के बीच ग्रिल लगी है, कहीं पूरी सिंपल है, मतलब पूरी ब्रिक वर्क से बनी है, कईयों बीच में ब्रिक वर्क ही है लेकिन डिज़ाइन बनाए गए हैं। जैसे इस पे वीडियोस भी हैं, सामने भी आप देख रहे हो तीन चार डिज़ाइन तो आपको सामने दिख गए। तो इसमें क्या है, जो आपको प्लास्टर करना है, अगर नौ इंच की आपकी parapet wall है तो उसमें आप वन रेशियो सिक्स या उससे ज़्यादा का प्लास्टर कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आप चार इंच की बनाने जा रहे हो, मतलब साढ़े चार इंच की जो हमारी parapet wall रहेगी, उसमें एक रेशियो चार का बनाइए, क्योंकि उसमें थोड़ी स्ट्रेंथ बनी रहेगी, क्योंकि दीवार एक पतली है और अगर हम उस पर प्लास्टर कर देंगे थोड़ा वो सेट रहेगा। और जैसे ही हमारा प्लास्टर कंप्लीट हो जाता है तो प्लास्टर कंप्लीट होने के बाद आपको उसको क्यूरिंग करनी है, मिनिमम दस दिन क्यूरिंग आपको करनी है। मैंने मोस्टली देखा है लोग parapet wall को क्यूरिंग नहीं करते हैं, तराई नहीं करते हैं, तो उसकी उतनी स्ट्रेंथ बन नहीं पाती है और Cracks सबसे पहले वहां आ जाते हैं। तो दस दिन उसकी तराई करिए। फिर अगली चीज़ आती है जो हमारा पाइप फिट की जाती है, क्योंकि डिज़ाइन बन रहे हैं, एक पिलर रहेगा, दोनों साइड पिलर हैं, उनके बीच आपकी ग्रिल सेट की जाती है। और जो पिलर बनेंगे जिनके बीच ग्रिल सेट की जाने वाली है, नौ बाई तेरह, नौ इंच बाई तेरह इंच का पिलर आपको रखना है, बीच में ग्रिल फिट करो। और ग्रिल फिट जब करनी है आपको, जो डालनी है उसमें, तो वो आपकी चार इंच से छः इंच मिनिमम उसके अंदर होनी चाहिए, मतलब छः इंच पिलर के अंदर होनी चाहिए। और उसमें जो कंक्रीट का ग्रेड आपको यूज़ करना है वो एम ट्वेंटी ग्रेड यूज़ करना है, जिसका रहेगा एक रेशो डेढ़ रेशो तीन का माल बना के उसमें आपको फिक्स करना है और उसको एक दिन तक उसको वैसे ही रहने देना है। तो उसकी एक दो दिन बाद जब आप सपोर्ट खोलोगे फिर अगला काम आपको करते जाना है। इसी के दौरान हमारा आता है क्लैडिंग का, मतलब देखो क्या होता है, parapet wall जो है वो आपकी एक्सपोजर है, मतलब पूरी हवा उसमें बारिश में होता है क्या है, उसके ऊपर मिट्टी धूल जमती जाएगी, वो जब बारिश पड़ती है तो वो धूल वगैरह क्या होती है, आपकी दीवारों पे आ जाती है। आपने देखा होगा मोस्टली घर पे पेंट जब हुआ होता है तो दीवारों पे निशान पड़ गए होते हैं पानी के, तो वो पानी के नहीं होते हैं, वो यही मिट्टी होती है, ऊपर धूल जमा जमा हो जाती है और नीचे आ जाती है, क्योंकि प्लास्टर में थोड़े थोड़े दाना टाइप प्लास्टर रहता है तो उसमें मिट्टी फंस जाती है और बारिश के कारण नीचे आती है। तो उससे रियायत पाने के लिए उसको सही, और अगर हम ऊपर marble भी प्रोवाइड करते हैं, ग्रेनाइट, कोटा, Tile कुछ भी, तो अगर थोड़ा बजट ज़्यादा आपका, थोड़ा प्रोवाइड कर सकते हो तो आपको क्या करना है, ऊपर आप क्लैडिंग प्रोवाइड कर दो, मतलब कोपिंग ही बोल दो। ऊपर एक जैसे हमारी पैरापिट कंप्लीट होती है उसके ऊपर पूरे में हम marble, ग्रेनाइट या कोटा Tile कुछ भी उसमें लगा सकते हैं। इसका खर्चा आपका अस्सी से डेढ़ सौ रुपये पर स्क्वायर फीट पड़ सकता है। Tile के साथ जाओगे तो सस्ता पड़ेगा, marble या ग्रेनाइट के साथ जाओगे तो महंगा थोड़ा पड़ जाता है। तो आप इसको सौ रुपये पर स्क्वायर फीट पकड़ के चलिए तो इतना खर्चा आपको उसको प्रोवाइड करने में लग सकता है। ये क्लियर हो गया। अभी हम आगे बढ़ते हैं Cracks की तरफ। Cracks की काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आती है parapet wall में। ये आती क्यों है, पहले इस चीज़ को समझो। देखो, हर चीज़ में जो हमारा ब्रिक वर्क है या कंक्रीट है उसमें एक्सपेंशन होती है। जैसे सिंपल भाषा में आपको समझाऊं, ठंड या सर्दी जब होती है तो जो मटेरियल है वो सुकड़ता भी है और एक्सपेंड भी होता है। तो कंक्रीट का भी वो अलग है, प्लास्टर का अलग है, फिर हमारा ब्रिक वर्क का अलग है। तो वो अपने अपने हिसाब से सुकड़ते हुए कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, तो उसकी वजह से क्या होता है, Cracks आ जाते हैं। एक तो दूसरी Cracks इस कारण भी आते हैं कि जो आपको गैलरी में दिखते हैं, मतलब जो आपको जो आपका छज्जा निकला है उसमें दिखते हैं, वो होते हैं डेड लोड की तरफ वजह से। क्या होता है, लोड जब बढ़ जाता है, क्रीप सी मतलब होता है धीरे धीरे वो आपका सरिया बेंड हो जाता है, उससे Cracks दिखने लग पड़ते हैं। और जहाँ जब होता है गर्मियाँ आ जाती हैं काफ़ी ज़्यादा, तो अंदर का जो स्टील रहता है वो थोड़ा गर्म होता है, क्योंकि एक्सपोज्ड एरिया में गर्म होगा तो उससे भी Cracks आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो इस चीज़ को काउंटर कैसे करना है आपको, इस चीज़ को काउंटर करना है आपको कि आप जहाँ तो आरसीसी की अगर parapet wall बनाते हो तो उसमें Cracks आने के चांसेस थोड़े कम हो जाते हैं, क्योंकि हमने जो स्लैब का सरिया होगा वो पहले ही बेंड करके रखा होगा, उसी से हमारी parapet wall बनेगी, तो उसमें Cracks नहीं आते। लेकिन वो थोड़ा खर्चा बढ़ जाता है। अगर Cracks आ चुके हैं, उन Cracks को भरिएगा कैसे, उनको भरो आप जो डॉक्टर फिक्सिट की एक्स पेस्ट आती है, मतलब एक श्रिंकेज फ्री पेस्ट होगी डॉक्टर फिक्सिट की, वो आप मार्केट से ले आइए, उसको फिल करिए, उसके ऊपर फिर से प्लास्टर आप कर सकते हो। जहाँ आप जब प्लास्टर कर रहे हो, जहाँ जहाँ जॉइंट्स हैं, जहाँ जहाँ मतलब कंक्रीट के साथ ब्रिक वर्क का जॉइंट बनता है, तो वहाँ पे आप जो मुर्गा जाली या चिकन मैश जिसे बोलते हैं वो लगा के उसके ऊपर प्लास्टर कर सकते हो। तो ये सब चीज़ें अगर आप फॉलो अप करोगे तो आपकी जो parapet wall होगी वो सबसे बेस्ट बनेगी। मेन चीज़ें यही होती हैं, अगर इनको फॉलो अप करते जाते हो तो आपको कर, हो सकता है। बाकी आप डिज़ाइन की बात कर रहे हो, सामने डिज़ाइन आप फॉलो कर सकते हो। और इनको ये नहीं है कि कई कमेंट्स आते हैं सर ये डिज़ाइन फॉलो कैसे करें आप समझाइए, तो आप एक बार मिस्त्री को दिखाओगे तो वो आपको वैसा डिज़ाइन बना के दे देंगे। और ग्रिलिंग जो ग्रिल रहती है उसके बीच की डिस्टेंस इतना रखिए कि कोई बीच में से निकल ना पाए। आप पकड़ के चलिए छः इंच आप बीच में डिस्टेंस रखिए दोनों के, छः इंच से ज़्यादा मत रखिए।
बाकी इन डिज़ाइन को आप फॉलो कर सकते हो, काफ़ी अच्छे डिज़ाइन है। और यही वीडियो थी आज की, तो आई होप आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना, बाकी चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, बेल आइकन दबा के रखो, यहाँ पे practical knowledge और बेसिक नॉलेज आपको मिलता रहेगा। Thank you guys.